गाइस आज का वीडियो ऐसे तीन पावरफुल बेस के बीच में कंपेयर वीडियो होने वाला है, जो कि आप लोग देख सकते हैं तीनों बेस। सबसे पहला बेस आपका डीजे प्लस का है, दूसरा बेस आपका आहूजा का है और तीसरा बेस आपका Studiomaster का है। तो तीनों बेस आप लोग देख सकते हैं, काफी अच्छा डिजाइन और काफी पावरफुल बेस है और इस बेस को शायद आप लोग जानते होंगे। तो सबसे बात करूंगा तीनों बेस की वोल्टेज क्या है, तो मैं आप सबको बताना चाहूंगा। देखिए तीनों बेस आपका सेम वोल्टेज में आएगा, जो कि एक हज़ार वोल्टेज, जो कि काफी अच्छा है, पंची साउंड के लिए काफी ये बेस्ट क्वालिटी का बेस होगा। तो इन तीनों बेस में से आप सभी को kon sa bass लेना चाहिए, कौन सा बेस में अच्छा आपको पंची साउंड या फिर दूर तक आपको साउंड सुनने मिलेगा और बजट हिसाब से कौन सा बेस्ट क्वालिटी का बेस आप सभी के लिए होगा, मैं सारा कुछ इस वीडियो में फुल डिटेल साथ बताने वाला हूं, आखिर कौन सा बेस विनर होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और इससे पहले मैंने और दो वीडियो अपलोड किया हूं, जो कि स्पीकर और टॉप के बारे में। अगर आप लोग उन दो वीडियो को नहीं देखे तो आप लोग जरूर जाकर देख सकते हैं, वहां पर आपको कंफ्यूज दूर हो जाएगा आखिर आपको कौन सा स्पीकर और कौन सा टॉप लेना चाहिए। तो चले इस वीडियो तो शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं इन तीनों बेस का मॉडल नंबर क्या है। तो सबसे पहला बेस की मॉडल नंबर डीजे प्लस का डी आर एक्स एक सौ अठारह आर, जी हाँ, इस तरह इसका मॉडल नंबर रखा है कंपनियों ने। और ये बेस आपका आरएमएस पार एक हज़ार वोल्टेज होता है, इसका भी परंपरा आपका दो हज़ार दिनों मिल जाएगा। साथ ही बात करेंगे आहूजा का, तो ये आपका न्यू बेस है, जो कि आप लोग देख सकते हैं, शायद आप लोग बेस को यूज किएंगे मेरे हिसाब से। और इस बेस की मॉडल नंबर एस डब्ल्यू एक्स दस दस है और ये बेस भी आपका एक हज़ार आरएमएस पार के साथ आता है और परंपरा आपका दो हज़ार दिनों मिलेगा। तीसरा बेस आपका Studiomaster का एस अस्सी अठारह, इस तरह इसका मॉडल में रखा है और इस बेस को भी थोड़ा बहुत आप लोग जानते होंगे। और इस बेस के भी आरएमएस पर आपका एक हज़ार और परंपरा आपका दो हज़ार दिनों मिलेगा। तो लगभग आपका तीनों बेस आपका सेम वोल्टेज में आता है, जो कि एक हज़ार वोल्टेज, और तीनों बेस आपका सिंगल बेस में आता है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। और चले आप जान लेते हैं इन तीनों बेस की टेक्निकल डिटेल। टेक्निकल डिटेल में आपको क्या अंतर दिनों मिलेगा, साथ ही इसका प्रैक्टिकल रिजल्ट भी देखेंगे, इसमें आपको क्या अंतर दिनों मिलेगा, लास्ट में इसका प्राइस भी देखेंगे, प्राइस में किस बेस का कम या फिर ज़्यादा आपको दिनों मिलेगा, तो सभी के बारे में जानेंगे एक एक करके। तो चलिए, तो सबसे पहले बात करूंगा तीनों बेस की साइज क्या है, मतलब कितने इंची का स्पीकर लगे हैं इन तीनों बेस के अंदर। तो देखिए तीनों बेस की साइज आपको सेम दिनों मिलेगा, जो कि अठारह इंची का। और अब बात करेंगे इन तीनों बेस के फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स क्या है और किस तरह दिया गया है, और इसी को देखकर आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि कौन सा बेस में पंची साउंड या फिर वाइब्रेशन आपको मिलेगा। तो चलिए सबसे पहला बेस की फ्रीक्वेंसी जान लेते हैं, जो कि डीजे प्लस का। तो डीजे प्लस का बेस की फ्रीक्वेंसी आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें मेंशन नहीं किया है कंपनियों ने कितना फ्रीक्वेंसी दिया है इस बेस का, इस तरह कोई भी लिखा नहीं है, तो इसके बारे में आपको नहीं बता सकता हूँ, लेकिन मैं आपको थोड़ी देर बाद भी आपको बताऊंगा कितना हो सकता है अंदाजा। और बात करेंगे आगे, जो कि आहूजा का न्यू बेस एस डब्ल्यू एक्स दस दस, तो इस बेस की फ्रीक्वेंसी आपको दिनों मिलेगा छत्तीस हर्ट्ज से लेकर दो सौ अस्सी दिनों मिलेगा, जो कि काफ़ी लो फ्रीक्वेंसी दिया गया है। और तीसरा बेस की फ्रीक्वेंसी जो कि Studiomaster का एस अस्सी अठारह। तो इस बेस की फ्रीक्वेंसी आपको दिनों मिलेगा चालीस हर्ट्ज से लेकर दो सौ हर्ट्ज तक दिनों मिलेगा, जो कि काफ़ी इसका भी फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स दिया गया है। अगर मैं बात करूं किसका कम है फिर ज़्यादा, तो सबसे पहले आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। देखिए जिस बेस में आपको कम फ्रीक्वेंसी देखने को मिलेगा उसमें आपको सबसे ज़्यादा लो साउंड आपको सुनने मिलेगा, मतलब वाइब्रेशन सबसे ज़्यादा सुनने मिलेगा या फिर बेस आपको मिलेगा। और जिस बेस में अधिक आपको फ्रीक्वेंसी आपको देखने मिलेगा, मतलब हाई फ्रीक्वेंसी आपको देखने मिलेगा, तो उस बेस में आपको थ्रो साउंड ज़्यादा मिलेगा और पंची साउंड थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा, लेकिन इसमें आपको लो बहुत ही कम मिलेगा। तो इस तरह अगर फ्रीक्वेंसी आपको किसी भी बेस में देखने को मिले तो आप लोग समझ जाइएगा कि इस बेस में किस तरह आपको साउंड मिलेगा। अगर मैं बात करूं इन तीनों बेस की फ्रीक्वेंसी के बारे में, तो देखिए डीजे प्लस की फ्रीक्वेंसी नहीं दिया गया, लेकिन इस बेस की फ्रीक्वेंसी में अगर काउंट किया जाए अप्रोक्स अंदाजा, क्योंकि डीजे प्लस जो आहूजा को देखते हुए मतलब थोड़ा सा अपने बेस और टॉप को बनाते हैं, तो उसी हिसाब से देखा है तो इसमें आपका फ्रीक्वेंसी जो कि पैंतालीस हर्ट्ज से लेकर एक हज़ार तक दिनों मिल जाएगा। तो इस बेस में आपको थोड़ा सा लॉन्ग साउंड आपको ज़्यादा सुनने मिलेगा, मतलब लॉन्ग थ्रो आपको ज़्यादा साउंड सुनने मिलेगा। तो ये अंदाज़ा लगा सकते हैं, फिक्स नहीं है। तो अगर मैं बात करूँ इन तीनों बेस में सबसे लो साउंड किसमें मिलेगा, तो लो साउंड की मैं बात करूँ, देखिए फ्रीक्वेंसी हिसाब से दोनों ही लो आपको मिलेगा, जो कि Studiomaster का भी और आहूजा में, लेकिन सबसे ज़्यादा अधिक थोड़ा सा पॉइंट के हिसाब से तो आहूजा में आपको थोड़ा सा लो साउंड ज़्यादा मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे इन तीनों बेस की इंपीडेंस क्या है। तो इंपीडेंस आपका तीनों बेस सेम तीनों मिलेगा, जो कि एटम पर। और आगे बात करेंगे तीनों बेस की सेंसिटिविटी। तो सबसे पहला बेस की सेंसिटिविटी आपका डीजे प्लस का 99 डीबी आपको तीनों मिलेगा। दूसरा बेस की सेंसिटिविटी आहूजा का 99 इसमें भी आपको तीनों मिलेगा। और तीसरा बेस की सेंसिटिविटी आपका 98 डीबी आपको तीनों मिलेगा। तो लगभग तीनों बेस की सेंसिटिविटी सेम है, इसमें उतना मतलब अंतर नहीं है। और चले आगे बात करेंगे इन तीनों बेस की वॉइस कॉल कितने इंची का है, और इसमें भी अंदाजा लगा सकता है किस मतलब बेस में आपको सबसे ज़्यादा बेस और वाइब्रेशन आपको मिलेगा, क्योंकि वॉइस कॉल बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है। तो सबसे पहले बात करेंगे डीजे प्लस बेस की वॉइस कॉल, तो इसमें मेंशन नहीं किया है, मतलब स्पीयर की जो वॉइस कॉल है उसमें मेंशन नहीं किया, मतलब लिखा नहीं है कितने इंची का वॉइस कॉल दिया गया है, तो इसे मैं अभी पेंडिंग में रखता हूँ। चलिए आगे बात करेंगे आहूजा बेस की वॉइस कॉल। तो इस बेस की वॉइस कॉल काफ़ी अच्छा है मेरे हिसाब से, जो कि पाँच इंच वॉइस कॉल देखने मिल जाएगा। उसके साथ इन और आउट वाइंडिंग के साथ, मतलब जो इसका वॉइस कॉल है इसमें आपको दोनों साइड मतलब वाइंडिंग क्या रहेगा, वॉइस कॉल जो कि तार होता है वो दोनों साइड लिपटा रहेगा। तो इसका ये फायदा होता है कि इसमें जल्दी से वॉइस कॉल कटता नहीं, थोड़ा सा लॉन्ग लाइफ बनता है। और आगे बात करेंगे Studiomaster का बेस की वॉइस कॉल, तो इस बेस की वॉइस कॉल इसमें आपको चार इंच देखने को मिलेगा, लेकिन इसमें आपको इन और आउट वाइंडिंग नहीं देखने को मिलेगा, इसमें सिर्फ आपको आउटसाइड ही वाइंडिंग देखने को मिलेगा। तो लगभग तीनों बेस की जो वॉइस कॉल को देखेंगे तो सबसे ज़्यादा आपको लो साउंड आपको आहूजा में देखने को मिलेगा और टिकाऊ थोड़ा सा आहूजा में आपको मिलेगा, जो कि इसमें आपको पाँच इंची और इन आउट वाइंडिंग के साथ, तो काफ़ी अच्छा है। इसमें सबसे ज़्यादा वाइब्रेशन और बेस आपको सबसे ज़्यादा इसी बेस में मिलेगा। चलिए आगे बात करेंगे इन तीनों बेस की वेट क्या है। तो डीजे प्लस का वेट आपको मेंशन नहीं देने मिलेगा, तो इसे मैं अभी छोड़ते हैं। दूसरा बेस की मैं बात करूंगा वेट, तो पचपन किलो वेट देने मिल जाएगा आहूजा का, और Studiomaster का बेस की वेट आपका फोर्टी एट के जी वेट दिनों मिल जाएगा। तो इन दोनों बेस की जो वेट है लगभग ठीक है, लेकिन सबसे ज़्यादा वेट आपको आहूजा में आपको दिनों मिल जाएगा थोड़ा बहुत। और एक तो कहावत आप सुने होंगे कि जिस बेस में वेट ज़्यादा हो या फिर थोड़ा सा डीप ज़्यादा हो, उस बेस में आपको वाइब्रेशन और बेस सबसे ज़्यादा अच्छा मिलता है। तो ऐसा भी आप लोग मान सकते हैं कि इस बेस में थोड़ा सा आपको ज़्यादा बेस और वाइब्रेशन आपको मिलेगा। तो कुछ इस तरह आपको टेक्निकल डिटेल देखने को मिल जाएगा तीनों बेस के बारे में, लेकिन dj plus bass की कुछ स्पेशल आपको नहीं देखने को मिलेगा। चलिए आगे बात करेंगे इन तीनों बेस में सबसे ज़्यादा लो साउंड किसमें मिलेगा, मतलब वाइब्रेशन सबसे ज़्यादा किसमें मिलेगा। तो देखिए तीनों बेस में सबसे ज़्यादा वाइब्रेशन आपको आहूजा में मिलेगा, उसके बाद Studiomaster और उसके बाद आपका dj plus bass में। और आगे बात करेंगे इन तीनों बेस में सबसे ज़्यादा लॉन्ग थ्रो साउंड किसमें मिलेगा, मतलब दूर तक आपको पंची साउंड और साथ ही जो साउंड सुनने मिलता है वो तीनों में से किसमें मिलेगा। तो देखा जाए, देखिए सबसे पहले मैं बात करूं तो डीजे प्लस हालांकि दिया नहीं लेते, इसे हम मानते हैं कि लॉन्ग थ्रो इसमें मिलेगा, जिस तरह मैंने आपको फ्रीक्वेंसी बताया उस हिसाब से। और दूसरा मैं बात करूं तो उसके बाद आपका आएगा Studiomaster और उसके बाद आएगा आहूजा बेस। तो इस प्रकार आपको लॉन्ग थ्रो साउंड भी पता चल गया। चलिए अब बात करेंगे इन तीनों बेस की, मतलब अच्छा क्वालिटी का साउंड किसमें मिलेगा। तो देखिए तीनों बेस के साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, लेकिन सबसे क्लीन एंड क्लियर की मैं बात करूं तो आहूजा बेस में आपको मिलेगा, उसके बाद आपका Studiomaster और उसके बाद आपका dj plus bass में आपको मिलेगा। चलिए ये तो आपका कुछ पॉइंट, लेकिन अगर मैं बात करूं प्रैक्टिकल हिसाब से, क्योंकि जो भाई लोग बेस को यूज करेंगे तो उसे अच्छी तरह से पता होगा कि किस बेस में आपको साउंड अच्छा मिलेगा। अगर मैं बात करूं dj plus bass के बारे में, तो इस बेस को मतलब बहुत ही कम लोग यूज करेंगे तो इसके बारे में उतना पता नहीं चला हमको। लेकिन दूसरा बेस की मैं बात करूँ आहूजा बेस के बारे में, तो आप लोग सभी जानते होंगे आहूजा बेस को सभी लोग यूज किए होंगे और इसका साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा आपको सुनने मिलेगा, बेस वाइब्रेशन और लॉन्ग थ्रो भी अच्छा खासा मिलता है। लेकिन इस बेस का जो प्रेशर है काफ़ी अच्छा आपको सुनने को मिल जाएगा, जो कि पाँच इंची बस के साथ, और इसमें आपको बेस वाइब्रेशन काफ़ी अच्छा आपको सुनने को मिलेगा। अगर मैं बात करूँ Studiomaster bass के बारे में, तो ये भी बेस थोड़ा सा पुराना टाइप का है, मतलब ओल्ड टाइप का है, तो इस बेस को बहुत ही कम लोग यूज किएंगे, लेकिन दो तीन भाई यूज किएंगे तो उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। तो कुछ भाई कह रहे हैं कि ये बेस ठीक ठाक है, मीडियम टाइप का है, अच्छा बजता है, इसमें अभी तक कोई भी शिकायत नहीं है और जितना दिन से मैं यूज कर रहा हूँ ये अभी भी चल रहा है। तो इस तरह भाइयों का मतलब कुछ अपने हिसाब से ओपनिंग था, मैं वो भी आपको बता दिया हूँ। और चले अब बात करेंगे इन तीनों बेस की प्राइस कितना पड़ेगा, किस बेस का प्राइस ज़्यादा होगा या फिर किस बेस का प्राइस कम होगा, तो इनके भी बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहला बेस के बारे में बात करूँ जो कि dj plus का, तो इस बेस की प्राइस आपका बयालीस हज़ार से चौवालीस हज़ार के बीच में आपको पड़ जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा इसका प्राइस रखा गया है कंपनियों ने। अगर मैं बात करूँ दूसरा बेस की प्राइस, तो इस बेस की प्राइस काफ़ी कम में आपको दिनों मिलेगा, हालांकि इसका भी प्राइस ज़्यादा होता है, लेकिन इस बेस की प्राइस काफ़ी कम में आपको मिल जाएगा। तो कितना, ये अप्रोक्स आपका बत्तीस हज़ार से लेकर पैंतीस हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। मैं इतने डिफरेंट आपको बता रहा हूँ ताकि आपको सभी एरिया में ही मिल जाए। और लास्ट बेस की प्राइस की मैं बात करूँ तो इस बेस की प्राइस काफ़ी ज़्यादा आपको दिनों मिलेगा, जो कि पचास हज़ार से लेकर बावन हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। और इस बेस की प्राइस काफ़ी ज़्यादा आपको दिनों मिल जाएगा इन तीनों बेस के मुकाबले। तो आप लोग देख सकते हैं अगर मैं बात करूं आखिर में kon sa bass लेना चाहिए आप सभी को, तो देखिए तीनों बेस में से आपको आहूजा बेस ही लेना चाहिए, क्योंकि इस बेस में आपको कम प्राइस मिल रहा है, साथ ही पाँच इंच वाला वॉइस कॉल का मतलब स्पीकर आपको मिल रहा है, तो काफ़ी अच्छा है। इसमें आपको अच्छा सा बेस वाइब्रेशन और क्वालिटी नंबर आपको साउंड सुनने मिल जाएगा। तो विनर आपका आहूजा है और आहूजा इस बेस को ले सकते हैं आप लोग इन तीनों बेस में से, तो काफ़ी अच्छा है आहूजा बेस, आप लोग यूज कीजिए और बताइए आपको कैसा लगा। अगर आपको अदर बेस पसंद है तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इस वीडियो में यहीं तक, वीडियो कैसा लगा आप सबको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ।